दोस्तों welcome back to my YouTube channel. दोस्तों क्लास टेंथ की civics के अंदर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं पॉलिटिकल पार्टीज चैप्टर से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमारे पास आता है, when was the Indian National Congress form, mention its major ideologies. दोस्तों Indian National Congress पार्टी कब बनी थी वो हमें बताना है और उसकी मेजर आइडियोलॉजीज कौन कौन सी है वो हमें बताना है। तो इसका आंसर पढ़ते हैं। The party was formed before independence, that is in 1885. जो सी Indian National Congress पार्टी है वो जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उससे पहले की पार्टी है, यानी हमारी आज़ादी से पहले की पार्टी है Indian National Congress. So it is one of the oldest parties in India. तो इसीलिए Indian National Congress हमारे देश की सबसे ज़्यादा पुरानी पार्टी है। उसके बाद ideology of the Congress, Congress की ideology. It is a centrist party. Congress एक सेंट्रिस्ट पार्टी है। First point, the party supports new economic reforms but with a human face. जो Indian National Congress पार्टी है वो न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को सपोर्ट करती है। Second point, the party has full faith in secularism. जो Indian National Congress पार्टी है उसका सेकुलरिज्म में फुल फेथ है, पूरा विश्वास है। सेकुलरिज्म का मीनिंग आपको पता ही होना चाहिए क्योंकि आप टेंथ क्लास में हो। उसके बाद third point, the party aims at the welfare of the weaker sections and minority. जो Indian National Congress पार्टी है उसका एम है कि गरीबों और माइनॉरिटीज़ का भला हो, उनकी तरक्की हो। ओके फ्रेंड्स, ये था क्वेश्चन। उम्मीद आपको अच्छा लगा होगा, आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर कोई भी डाउट हो मुझे कमेंट कर दो, मैं उसको रिप्लाई कर दूंगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।